दोस्तों, आज की इस वीडियो में आपको बताऊँ कि आप Google Chrome में गलत content वाली websites को block कैसे कर सकते हैं, अगर आप Chrome browser में save browsing करना चाते हैं, dangerous, harmful और inappropriate content वाली websites को अपने Chrome browser में बंद करना चाते हैं, तो इस वीडियो में जो tips and tricks में आपको बताने वाला हूँ, इन्हें आपको अपन content वाली websites को block करने के लिए आपको Chrome browser में top right hand side में अपने profile icon पर click करना है, इसके बाद Chrome की सभी settings आपके सामने आ जाएंगी, यहाँ पर आपको scroll करके थोड़ा सा नीचे की तरफ आना है और privacy and security option पर click करना है, इसके बाद privacy and security setting में आपको scroll करके थोड़ा सा नीचे की तरफ आना आएंगे इनमें by default no protection option selected आता है जिससे की dangerous websites, downloads और extensions के against आपको किसी भी तरह की protection नहीं मिल दिये, इसलिए यहाँ पर आपको enhanced protection option को select कर लेना है, इस option को select करने के बाद Chrome browser में browsing करते time आपको dangerous content के against real time पर proactive protection मिलेगी और आपकी browsing काफिया तक safe हो जाएगी, इसके बाद यहाँ से आपको back आना है, और फिर security section में ही always use secure connections option को enable कर देना है, इसके बाद आपके Chrome browser में hypertext transfer protocol वाली sides पहले की तरह easily open होती रहेंगे, लेकिन बिना HTTPS यानि की HTTP वाली sides easily open नहीं होंगी, open करने पर side loading होते time आपको warning मिल जाएगी कि यह side unsecure है, HTTPS high security protocol है, इसलिए यहाँ पर आपको always use secure connections option को on जरूर कर लेना है, इसके बाद यहाँ पर आपको use secure DNS option पर click करना है, और फिर next interface में सबसे पहले use secure DNS option को enable करना है, और इसके बाद choose another provider option को select करना है, इस option को select करने के बाद customized option के सामने drawband पर आपको click करना है, और फिर clean browsing family filter option को select कर लेना है, तो दोस्तों Chrome browser में इन सभी settings को customize करने के बाद, आपको अपने phone की settings को open करना है, settings page में private DNS लिक कर सर्च करना है, इसके बाद search result में private DNS पर click करना है और private DNS option पर click करके इस setting को open करना है, अब private DNS के अंदर आपको सबसे पहले designated private DNS option को select करना है, select करते ही private DNS एंटर करने का option है तो guys, यहाँ पर आपको एक URL एंटर क इस URL को एंटर करने के बाद चेक मार्क आइकन पर क्लिक करके आपको इसे सेव कर लेना है इसके बाद आपके Chrome ब्रॉजर में गलत कंटेंट वाली साइड ब्लॉक हो जाएंगी यहाँ पर इस सेटिंग को कस्टमाइज करने के बाद कुछ लोगों को नेटवर्क के प्रॉलम हो सकती है इसलिए वो सभी यहाँ पर आटो आप्शन को सेलेक्ट कर लिजिए अधरवाइस इस सेटिंग को एज इटिज रहने दीजिए तो इस वीडियो में बस इतना ही दोस्तों आई होप आपको यह जानकर यह हैल्फूल लगी होगी